हेलो एवरीवन, आज हम लोग क्लास टेंथ की ज्योग्राफी की बुक से चैप्टर नंबर वन जो कि है resources and development, उसका पार्ट टू कंप्लीट करने वाले हैं। पिछले क्लास में हमने पार्ट वन कंप्लीट किया था, जिसमें हमने जाना था कि resourses रिसोर्स क्या होता है और रिसोर्स resources को क्लासीफाई हम लोग कैसे कर सकते हैं। आज हम लोग पढ़ने वाले हैं टाइप्स ऑफ resources. तो टाइप्स ऑफ resources पढ़ने से पहले हम इसे एक बार फिर से देख लेते हैं कि आखिर जो resources है उनको आ, किन बेसिस पर क्लासिफाई किया जाता है। तो यहाँ पर origin, on the basis of origin, origin के बेसिस पर, ओरिजिन क्या होता है? उत्पत्ति यानी जन्म लेना। तो ओरिजिन के बेसिस पर अगर हम resources को डिवाइड करें तो वो दो तरह के होते हैं, पहला है बायोटिक और दूसरा है एबायोटिक। और on the basis of exhaustibility, exhaustibility क्या होती है? एग्जॉस्टिबिलिटी होती है कि कोई भी सामान कितने दिनों तक रहेगी और उसकी वो समाप्त कब होगा। तो उसके बेसिस पर अगर हम देखें तो जो resources है वो दो तरह के होते हैं, पहला है रिन्यूएबल और दूसरा है non renewable. On the basis of ownership, ownership का मतलब होता है किसी भी चीज़ में जो मालिकाना हक होता है उसके बेसिस पर अगर हम resources को डिवाइड करें तो होगा पहला इंडिविजुअल, दूसरा है कम्युनिटी, तीसरा है नेशनल और चौथा है इंटरनेशनल। उसके बाद अगर स्टेटस ऑफ development के बेसिस पर अगर resources देखें तो वो भी तीन तरह के होते हैं, potential, developed stock and reserves. तो इसे आगे हम लोग डिटेल में पढ़ने वाले हैं, तो चलिए शुरू करते हैं। टाइप्स ऑफ resources. तो सबसे पहले जानेंगे on the basis of origin. पहले मैंने कह दिया है कि ओरिजिन का मतलब क्या होता है। ओरिजिन का मतलब होता है उत्पत्ति या जन्म लेना। उसके बेसिस पर जो resources होते हैं दो तरह के होते हैं, पहला है बायोटिक और दूसरा है एबायोटिक। बायोटिक resources किसे कहते हैं? बायोटिक resources कहते हैं these are obtained from biosphere. ये कहाँ से ऑब्टेन किए जाते हैं? बायोस्फीयर से। बायोस्फीयर क्या होता है आपको पता होगा, लिथोस्फीयर प्लस एटमॉस्फेयर और प्लस हाइड्रोस्फीयर, ये तीनों मिलकर बायोस्फीयर बनाते हैं। यानी कि लिथो लिथोस्फीयर क्या होता है? जो ज़मीन के ऊपर जो ज़िंदगी होती है उस एरिया को लिथोस्फीयर कहते हैं। एटमॉस्फेयर के बारे में भी तो आपको पता ही होगा। और हाइड्रोस्फीयर किसे कहते हैं? जैसे ओशियन हो गए, पॉन्ड हो गए, रिवर हो गए, लेक हो गए, उनके अंदर भी बहुत सारे लिविंग बीइंग रहते हैं। तो ये एरिया क्या हो गया? हाइड्रोस्फीयर कहलाएगा। तो इन तीनों को मिलाकर हम कहेंगे बायोस्फीयर। ओके, तो बायोस्फीयर से ये resources ऑब्टेन की जाती हैं और इनमें लाइफ होती है। And have life such as human beings, flora and fauna, fisheries, livestock etcetera. तो इसमें क्या होती है? लाइफ होती है। एग्जाम्पल के लिए ये ह्यूमन बीइंग है, फ्लोरा एंड फाउना है, फिशरीज है, लाइव स्टॉक है एक्सेट्रा। यानी इसके अलावा भी बहुत सारे ऐसे एग्जाम्पल्स हैं जो बायोटिक resources की कैटेगरी में आते हैं।
नेक्स्ट देख लेते हैं क्या है। दूसरा है एबायोटिक। एबायोटिक किसे कहते हैं? All those things which are composed of non living things. वो सभी चीज़ें जो नॉन लिविंग थिंग्स से कंपोज की जाती हैं वो क्या है? एबायोटिक resources कही जाती हैं। एग्जाम्पल्स के लिए रॉक्स एंड मेटल्स। रॉक्स में जान नहीं है, मेटल्स में जान नहीं होती, इसलिए ये कैसे resourses कहलाएंगे? एबायोटिक resources कहलाएंगे। अब बारी आती है एग्जॉस्टिबिलिटी के बेस पर। एग्जॉस्टिबिलिटी के बेसिस पर अगर हम इसे क्लासिफाई करें तो ये दो तरह के होते हैं, पहला है रिन्यूएबल और दूसरा है नॉन रिन्यूएबल। अब रिन्यूएबल किसे कहते हैं? The resources which can be renewed और reproduced by physical, chemical और mechanical processes are known as renewable और रिप्लेनिशेबल resources. तो ऐसे resources जो रिन्यू किए जा सकते हैं। एग्जाम्पल्स के तौर पर आयरन को ले लें, अगर उसमें जंग लग गई तो उसे हम न्यू रिन्यू कर सकते हैं या फिर रिप्रोड्यूस कर सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए अगर हम फॉरेस्ट को ले लेते हैं, अगर वो ख़त्म हो जाता है तो उसको रिप्रोड्यूस कर सकते हैं, उसको दोबारा से जंगल बना सकते हैं। और, और ये रिन्यू और रिप्रोड्यूस जो है वो किसकी मदद से होती है? फिजिकल, केमिकल और मैकेनिकल प्रोसेसेस की मदद से। और इसीलिए इसे क्या कहा जाता है? रिन्यूएबल और रिप्लेनिशेबल resources कहा जाता है। फॉर एग्जांपल, अगर एग्जांपल के तौर पे देखें तो ये है सोलर और wind energy, water, forest and wild life. इसके अलावा और भी सारे एग्जांपल्स हो सकते हैं। The renewable resources में further be divided into continuous और फ्लो। जो रिन्यूएबल resources होते हैं वो आगे जाकर डिवाइड किए जाते हैं कॉन्टिन्यूअस या फ्लो में। ओके, नेक्स्ट देख लेते हैं क्या है non renewable. Non renewable resources किसे कहते हैं? These occur over a very long geological time. ये, ये जो resources होते हैं वो बहुत लंबे समय के बाद रेडी होते हैं, वो बनते हैं। Minerals and fossil fuels are examples of such resources. अगर हम देखें तो मिनरल्स एक एग्जाम्पल्स है, फॉसिल फ्यूल्स एक एग्जाम्पल है, यानी कि फॉसिल फ्यूल्स में हम एक ले लेते हैं कोल को, कोयला। तो ये ऐसे एग्जाम्पल्स हैं जो बहुत ही ज़्यादा लंबे समय के बाद ही बना है, इसलिए आ, ये क्या कहलाएंगे? नॉन रिन्यूएबल resources कहलाएंगे। These resources take million of years in their formation. ये resources जो होते हैं मिलियन ऑफ ईयर्स इन्हें लगा है बनने में। Some of the resources like metals are recyclable. कुछ ऐसे resources हैं जैसे कि मेटल्स है वो रिसाइकलेबल हो सकते हैं, ठीक है। And some like fossil fuels can not be recycled. और कुछ ऐसे होते हैं जैसे कि फॉसिल फ्यूल में एग्जांपल हमने लिया कोल का, कोयला, वो रिसाइकल नहीं हो सकता, उसे एक बार यूज़ करने के बाद वो ख़त्म हो जाएगा। And get exhausted with their use.
नेक्स्ट है on the basis of ownership. इसका पहला जो पार्ट है वो है individual resources. These are also owned privately by individuals. तो इंडिविजुअल resources क्या होते हैं, इनमें किसी भी इंडिविजुअल्स का अपना आ, वो प्राइवेट वो रिसोर्स होता है, उस पर उनका हक होता है। मेनी फार्मर्स ऑन लैंड, बहुत सारे फार्मर्स होते हैं जिनका अपना ज़मीन होता है जो कि एलोटेड होते हैं गवर्नमेंट के थ्रू, जिससे कि वो गवर्नमेंट को कुछ रेवेन्यू दे सके, टैक्स वगैरह पेमेंट कर सके। In villages there are people with land ownership. तो विलेजेस में कुछ लोग होते हैं जिन जो ज़मीन के मालिक होते हैं, but there are many who are landless, but ऐसे बहुत सारे हैं जिनके पास ज़मीन ही नहीं होती। Urban people own plot houses and other property. जो शहर के लोग होते हैं उनके पास क्या होते हैं, उनके पास अपने प्लॉट होते हैं, उनके पास अपनी घर होती है, उनके पास अपनी प्रॉपर्टी होती है। Plantation, pasture lands, ponds, water in wells etcetera, ठीक है, are some of the examples of resources ownership by individuals. तो ये जो जैसे कि प्लांटेशन हो गए, पास्चर लैंड्स हो गए जहाँ पर जानवरों को चरने के लिए रखा जाता है, पॉन्ड्स हो गए, इसके अलावा वाटर इन वेल्स, कुओं का पानी हो गया, ये सभी जो एग्जाम्पल्स हैं, ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं जो कि ऐसे resources हैं जो इंडिविजुअल इन पर जो इंडिविजुअल्स ऑनर होते हैं इनके, इन पर इन पर इनका मालिकाना हक होता है। Make a list of resources owned by your household. आपको आपके लिए भी ये कहा जा रहा है कि आप एक लिस्ट बनाओ ताकि आप आ, उन सभी resources की लिस्ट बनाओ जो आपको लगता है कि वो किसी न किसी इंडिविजुअल के ज़रिए वो <clears throat> कोई ना कोई इंडिविजुअल उनके ऑनर है। <clears throat> नेक्स्ट है community owned resources. There are resource there are resources which are accessible to all the members of the community. ऐसे resources भी होते हैं जो कि एक्सेसिबल होते हैं, यूज़ किए जाते हैं किसी भी कम्युनिटी के मेंबर्स के ज़रिए। विलेज कॉमन्स जैसे कि ग्रेजिंग ग्राउंड्स हो गए, विलेज में जैसे ग्रेजिंग ग्राउंड्स हो गए जहाँ पर मवेशियों को रखा जाता है चरने के लिए, ऐसा ग्राउंड होता है जहाँ पर घास वगैरह होती है और उस पर जानवर उनको चरते, वो कोई बाउंड्री नहीं होती कि इसमें उनके जानवर नहीं चरेंगे या किसी और के जानवर चरेंगे, वहाँ पर सभी के जानवर चर सकते हैं। ब्यूरियल ग्राउंड्स जहाँ पर दफन किया जाता है, विलेज पॉन्ड्स और गांव के जो तालाब होते हैं। इसके अलावा और भी बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं जो विलेज के ऐसे resources हैं जिसे जिस पर सभी कम्युनिटी का हक होता है। इसके अलावा जो पब्लिक पार्क है, पिकनिक स्पॉट्स हैं, Public park, picnic spots और प्लेग्राउंड और playground in urban areas are the factor accessible to all the people living there. यहाँ पर प्लेग्राउंड्स और पब्लिक पार्क वगैरह ऐसे resources होते हैं अर्बन एरियाज़ में, यानी ये शहरी इलाकों में पाए जाते हैं जिनका यूज़ जो है वहाँ के रहने वाले जो लोग हैं वो करते हैं। ओके, अब बारी आती है नेशनल resources की। नेशनल resources किसे कहते हैं? National resources technically all the resources belong to the nation. अगर हम देखें तो टेक्निकली जितने भी सारे resources हैं वो नेशन से ही बिलोंग करते हैं। The country has legal powers to acquire even private property for public good. जो कंट्री के पास वो लीगल पावर होती है जिससे कि वो प्राइवेट प्रॉपर्टी को भी पब्लिक गुड के लिए, पब्लिक की भलाई के लिए वो एक्वायर कर सकती है, उसको ले सकती है। You might have seen roads, canals, railways being constructed on fields owned by some individuals. आपने देखा होगा कि जैसे रोड्स बनते हैं, कैनल्स बनती हैं, नहरें बनती हैं, रेलवेज़ बनती हैं, वो बनाई जाती हैं ऐसे फील्ड पर जो किसी न किसी इंडिविजुअल के द्वारा ऑन की जाती है, यानी वो किसी न किसी इंडिविजुअल का की अपनी प्रॉपर्टी होती है, उस पर भी ये सारे रोड्स, कैनल्स, रेलवेज़ बनाए जाते हैं। Urban development authorities get empowered by the government. Urban development authorities को ये पावर मिली होती है गवर्नमेंट से कि वो ऐसे लैंड को एक्वायर कर सके जहाँ पर इस तरह की जो कंस्ट्रक्शन है वो बनाई जा सके। All the minerals, water resources, जितने भी सारे मिनरल्स हैं, वाटर resources हैं, फॉरेस्ट हैं, वाइल्ड लाइफ है, लैंड है, within the political boundaries, यानी जो, जो पॉलिटिकल बाउंड्रीज़ है उसके अंदर की जो ज़मीन है वो, और ओशियन की बात करें तो वो oceanic area up to twelve nautical miles, यानी कि ये किलोमीटर में कितने होंगे, twenty two point two kilometre from the coast termed as territorial water and resources therein belong to the nation. ये यहाँ पर कहा जा रहा है कि जितने भी सारे मिनरल्स हैं, वाटर resources हैं, फॉरेस्ट है, वाइल्ड लाइफ है, लैंड है with in the political boundaries और ओशियनिक एरिया की बात करें तो कोस्ट से, ये मान लीजिए कि ये कोस्ट है, ये कोस्ट एरिया है और यहाँ से लेकर के ये जो ट्वेल्व नॉटिकल माइल्स है वहाँ तक के, वहाँ तक एरिया में अगर जो भी अगर resources पाई जाती है तो वो किससे बिलोंग करेगी, वो नेशन से बिलोंग करती है। ठीक है, यानी कि अब ये तो हमने जाना कि जो ट्वेल्व नॉटिकल माइल्स है वहाँ से वहाँ, वहाँ तक की दूरी को किलोमीटर में अगर देखें तो वो कितने होंगे, twenty two point two kilometre, जिसे टेरिटोरियल वाटर भी कहा जाता है। इस जगह को क्या बोला जाता है, टेरिटोरियल वाटर। लेकिन आगे अगर हम देखें तो 24 नॉटिकल माइल्स तक। इसे क्या, इसे कहा जाता है कंटीजीनियस जोन, यहाँ से यहाँ तक 24 नॉटिकल माइल्स तक। अब इसके आगे अगर हम जाएं तो 200, 200 नॉटिकल माइल्स तक इसे कहते हैं, इसे कहते हैं exclusive economic zone. Okay, I hope आपको समझ में आ गई होगी। फिर से मैं बता दे रही हूँ, यहाँ से यहाँ तक यानी कि 12 नॉटिकल माइल्स तक टेरिटोरियल, अ, जो वाटर कहा जाता है इस एरिया को। फिर यहाँ से यहाँ तक 24 नॉटिकल माइल्स तक कंटीजियस जो, जोन कहा जाता है और two hundred, two hundred nautical miles तक इसे कहा जाता है exclusive economic zone. Okay, next देख लेते हैं इंटरनेशनल resourses. इंटरनेशनल resourses किसे कहते हैं? There are international institutions, ऐसे इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशंस हैं विच रेगुलेट सम resourses, जो कुछ resourses को रेगुलेट करते हैं। The oceanic resources beyond 200 nautical miles, जो मैंने पहले ही कहा था, जो, अ, एरिया है कोस्ट से अगर जो दूरी होगी 200 नॉटिकल माइल्स की, तो वो एरिया क्या कहलाएगा? एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन। तो यहाँ तक the oceanic resources, जो ओशियन में पाए जाने वाले जो resourses हैं 200 नॉटिकल माइल्स के बाद, तो इस एरिया को कहेंगे एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन। और ये जो एरिया होता है वो ओपन सी होता है, इस पर किसी का भी हक नहीं होता, किसी नेशन का हक नहीं होता। And no individual country can utilise these without the concurrence of international institutions. और कोई भी इंडिविजुअल कंट्री जो होगी इसका इस्तेमाल नहीं कर, कर सकती जब तक कि वो इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशन से परमिशन ना ले। यहाँ पर यानी कि वहाँ पर मिलने वाले एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन के बाद से जितने भी सारे अगर resources मिलते हैं तो उनको, अ, यूज़ करने के लिए उनको इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशन से परमिशन लेना पड़ेगा किसी भी इंडिविजुअल कंट्री को। ओके, ये ओ, एक ओपन सी होता है। यहाँ पर एक टॉपिक है, लिखा है do you know that India has got the right to mine manganese. क्या आप जानते हैं कि इंडिया को एक राइट मिला हुआ है मैग्नीज नोड्यूल्स के माइन करने के लिए, यानी उनको, आ, उनका खनन करने के लिए from the bed of the Indian Ocean. और वो कहाँ से ये, अम, आ, इसे निकाल सकते हैं, इनका खनन कर सकते हैं इंडियन ओशियन के बेड से। From that area, from that area which lies beyond the exclusive economic zone, और उस एरिया तक जो एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन के बाद भी है।
Identify some other resources, identify कीजिए उन सभी resources की which are international in nature, जो कि नेचर से इंटरनेशनल होते हैं। चलिए आगे देख लेते हैं क्या है। नेक्स्ट है on the basis of the status of development. अब स्टेटस ऑफ डेवलपमेंट के बेसिस पर अगर देखें तो पहला है पोटेंशियल resourses. पोटेंशियल resourses क्या होता है? Resources which are found in a region, ऐसे resourses जो किसी रीजन में पाए जाते हैं but have not been utilized, पर उनका यूज़ नहीं किया गया है। फॉर एग्जाम्पल है कि the western parts of India, western part of India particularly Rajasthan की बात करें, गुजरात की बात करें तो इनमें पोटेंशियल है for the development of wind and solar energy, यानी कि यहाँ पर विंड एंड सोलर एनर्जी के डेवलपमेंट की पोटेंशियल है, but so far these have not been developed properly, लेकिन अभी तक जो ये resources है वो अभी तक डेवलप्ड नहीं हुई है अच्छी तरह से। नेक्स्ट देख लेते हैं डेवलप्ड resources, ऐसे resources जो डेवलप्ड हो चुके हैं। Resources which are surveyed, ऐसे resourses जिनका सर्वे हो चुका है and their quality and quantity have been determined, और जिनकी क्वालिटी और क्वांटिटी का पता चल चुका है, डिटरमाइंड हो चुका है। फॉर यूटिलाइजेशन यानी यूज़ करने के लिए। The development of resources depends on technology and, and level of their feasibility. तो जो डेवलपमेंट है resources की वो डिपेंड्स होते हैं किस पर? टेक्नोलॉजी और फिजिबिलिटी, यानी development technology and level of their feasibility. Feasibility को हम क्या कह सकते हैं? फिजिबिलिटी को हम पॉसिबिलिटी भी कह सकते हैं, ठीक है। तो डेवलप्ड resources किसे कहते हैं? ऐसे resources जिनका सर्वे हो चुका है और उनकी क्वालिटी और क्वांटिटी का भी पता लग चुका है कि उनका, अ, यूज़ किया जा सकता है। तो ये जो डेवलपमेंट ऑफ resources है वो किस पर डिपेंड्स होते हैं? Technology and level of their feasibility. Okay, तो एग्जांपल्स के लिए अगर हम देखें तो पेट्रोल है, कोल है, इन सब का पता लग चुका है, डेवलप्ड हो चुका है, ठीक है। और ये भी पता है कि वो, आ, उनके, आ, क्या कहते हैं उसे, उनकी क्वालिटी और क्वांटिटी कितनी है। ओके, अब बारी आती है स्टॉक की। तो स्टॉक किसे कहते हैं? मटेरियल्स इन द एनवायरनमेंट, वो मटेरियल्स इन्वायरमेंट में which have the potential to satisfy human needs, जिसके पास पोटेंशियल है ह्यूमन नीड्स को सेटिस्फाई करने के लिए, but human beings do not have the appropriate technology, but human being के पास वो टेक्नोलॉजी नहीं है जिससे कि वो इन्हें एक्सेस कर सके। Are included among, Are included among stock. तो इसे क्या, ये किस पर, आ, किससे बिलोंग होंगे, वो स्टॉक कहे जाएंगे। ठीक है, यानी कि, अ, ऐसी मटेरियल्स हैं जिनका जो ह्यूमन नीड्स को पूरा कर सकता है, बट जो ह्यूमन बीइंग के पास वो टेक्नोलॉजी नहीं है जो जिसके सहारे वो उसे एक्सेस कर सके, तो इसे क्या कहेंगे, स्टॉक कहेंगे। ओके, एग्जाम्पल के लिए अगर हम देख लें, water is a compound of two gases. Water क्या है, एक कंपाउंड है दो गैसों का, पहला है हाइड्रोजन और दूसरा है oxygen. Hydrogen can be used as a rich source of energy. Hydrogen क्या, हाइड्रोजन एक, अ, एनर्जी के रिच, अ, सोर्स के रूप में यूज़ किया जा सकता है, but we do not have advanced technical know how. पर हमारे पास जो एडवांस टेक्निकल, अ, जो है know how, uh, to use it for this purpose, पर हमारे पास जो है वो, अ, टेक्निकल नो how, अ, एडवांस नहीं है जिससे कि हम इस, इसके पर्पस को यूज़ कर सकें। Hence it can be considered as stock, इसलिए इसे स्टॉक के रूप में कहा जा सकता है कि ये स्टॉक है। नेक्स्ट देख लेते क्या है। नेक्स्ट है reserves. Reserves are the subset of the stock which can be put into use with the help of existing technical know-how. तो जो ये रिजर्व्स होते हैं तो इनका यूज़ किया जा सकता है टेक्निकल नो how के through, but their use has not been started, but उनका जो यूज़ है अभी तक स्टार्ट नहीं हुआ है। These can be used for meeting future requirements, ये यूज़ किया जा सकता है कि फ्यूचर के जो रिक्वायरमेंट्स हैं उनको हासिल करने के लिए। River water can be used for generating hydro electric power, जो नदी का जो पानी है वो यूज़ किया जा सकता है हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर के लिए। बट प्रेजेंटली, बट अभी जो वर्तमान में, जो प्रेजेंट में it is being utilized only to a limited extent, पर ये वर्तमान अभी, वर्तमान में अभी क्या हो रहा है, इनका इस-, इनका इस्तेमाल, अ, कुछ लिमिट सीमा तक ही किया जा रहा है। Thus the water in the dams, जो वाटर है डैम्स के, फॉरेस्ट के और भी बहुत सारे एग्जाम्पल्स जो हैं वो रिजर्व हैं, which can be used in the future, जो कि फ्यूचर में इनका यूज़ किया जा सकता है। चलिए देख लेते हैं डेवलपमेंट ऑफ resources.
Resources are vital. Resources क्या होते हैं? Resources वाइटल हैं, यानी कि वो महत्वपूर्ण हैं फॉर ह्यूमन सर्वाइवल, यानी कि इंसानों के ज़िंदा रहने के लिए, as well as for maintaining the quality of life, यानी कि लाइफ की क्वालिटी को मेंटेन करने के लिए भी जो resourses क्या हैं बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ओके, it was believed, ये बिलीव किया जाता है that resources are free gift of nature. ये विश्वास किया जाता है कि जो resources है वो नेचर के फ्री गिफ्ट्स हैं। एज अ रिजल्ट, रिजल्ट के तौर पर ह्यूमन बीइंग जो है वो उनका यूज़ करते हैं इनडिस्क्रिमिनेटली, यानी अंधाधुन इसका यूज़ करते हैं। And this has led to the following major problems, और इस वजह से कुछ ऐसे मेजर प्रॉब्लम्स क्रिएट भी हो जाते हैं। पहला क्या है? पहला है depletion of resources for satisfying the greed of a few individuals, यानी कि resources का जब अंधाधुंध इस्तेमाल होता है तो वो कुछ इंडिविजुअल्स की ग्रीड की वजह से उसका डिप्लेशन होना शुरू हो जाता है। ठीक है, डिप्लेशन, डिप्लेशन का मतलब क्या होता है? यानी कि उस resources में कमी आने लगती है। ओके, नेक्स्ट है accumulation of resources in few hands. दूसरा है जो resources हैं वो कुछ हाथों में अ, चले जाने की वजह से ये which in turn divided the society into two segments, यानी कि कुछ ऐसे इंडिविजुअल्स होते हैं, कुछ ऐसे हैंड्स होते हैं जिन पर जो resources है वो सिर्फ उन्हीं के हाथों में चली जाती है। इसकी वजह से क्या होता है, जो सोसाइटी है वो दो सेगमेंट में डिवाइड हो जाती है। पहला है हैव्स, मतलब जिनके पास होते हैं resources, और दूसरा है have nots, यानी जिनके पास पास resources नहीं होते। इसलिए इन्हें हम रिच एंड पुअर भी कह सकते हैं। जिनके पास resources हैं वो रिच और जिनके पास resources नहीं हैं वो पुअर। इसके अलावा indiscriminate exploitation of resources has led to global ecological crisis. इसके अलावा जो अंधाधुंध जो resources की यूज़ है, इससे क्या होता है कि global warming, ozone layer depletion, environmental pollution और लैंड डिग्रेडेशन की समस्या होने लगती है। नेक्स्ट देख लेते हैं, यहाँ पर यहाँ लिखा है an equitable distribution of resources has become essential for a sustained quality of life.
जो डिस्ट्रीब्यूशन है resources की, अगर वो इक्वली अगर सब में डिवाइड किया जाए, सबको मिले, तो इससे जो क्वालिटी होगी लाइफ की वो उसको बेहतर बनाया जा सकता है और ग्लोबल पीस भी बरकरार रह सकती है। If the present trend of resource depletion by a few individuals and countries continues, the future of our planet is in danger. यहाँ कहा जा रहा है कि अगर जिस तरह से प्रेजेंट ट्रेंड चला है रिसोर्स का, जिसकी वजह से कुछ इंडिविजुअल्स के हाथों में resources चले जाएंगे या फिर किसी कंट्रीज़ के हाथों में अगर resources चले जाएंगे और वो इक्वली डिस्ट्रीब्यूट नहीं होंगे, तो उनका क्या होगा, डिप्लीशन होगा, ह्रास होगा, उनमें कमी भी आएगी और इसकी वजह से जो हमारी प्लेनेट है उस हमारी प्लेनेट के फ्यूचर जो होगी वो डेंजर होगी, यानी खतरे में होगी। देयरफॉर, इसलिए resources planning is essential for sustainable existence of all forms of life. इसलिए जो रिसोर्स की जो डिस्ट्रीब्यूशन की जो प्लानिंग है वो ऐसी होनी चाहिए जिससे कि वो सबको मिले, ठीक है। Sustainable existence is a component of sustainable development. जो सस्टेनेबल एग्जिस्टेंस है वो कंपोनेंट होता है सस्टेनेबल डेवलपमेंट का। तो यहाँ तक हमने जान लिया कि जो resources हैं उनको अगर क्लासीफाई करें तो कितने भागों में क्लासीफाई किया जा सकता है। इसके बाद हमने सभी को एक एक करके जाना। अगर फिर भी अगर कोई डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.